आज मुद्दा क्या है? मुद्दा कविता का नहीं है, मुद्दा एक स्टेट का नहीं है, मुद्दा पूरा देश का है। क्योंकि देश की आधी आबादी को आप बाहर रखोगे, देश की आधी आबादी को आप राजनीतिक अवसर नहीं दोगे, तो देश किस तरीके से आगे बढ़ेगा? बढ़ेगा कैसे बढ़ेगा? जैसे एक ही पंख से जैसे चिड़िया उड़ती हो, ऐसा उनका उड़ान होगा। लेकिन दो पंख, एक मर्द और एक औरत मिलके जब उड़ेंगे, आकाश को छूने तक वो उड़ान हो सकती है। इसीलिए हम आज महिला का आरक्षण मांगते हैं और कोई बात नहीं। की बात की है, इसकी समर्थन की है, लेकिन किसी ने ऐसा ठोस कदम नहीं उठाया कि वो राज्यसभा में भी पारित हो, लोकसभा में भी पारित हो और वो सच्चाई होके निकले, हमारे माताओं को, बहनों को जो हिंदुस्तान के सबसे बड़ी पंचायत है उसमें जगह दे पाए। ऐसा आज तक हुआ नहीं है। सत्ताईस साल हो गया, नारायण जी आए, मैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ, क्योंकि उन्होंने गीता मुखर्जी जी का फोटो लेके मुझे दिया है। गीता मुखर्जी वुमेन्स कमिटी के, वुमेन्स रिजर्वेशन कमिटी पे अध्ययन करके 1996 में उन्होंने कहा है कि 33% रिजर्वेशन वुमेन को देना चाहिए और उनके रिपोर्ट के बाद ही देवगौड़ा जी ने बिल मूव किया पार्लियामेंट में। उनका फोटो देके आपने उतने महान महिला का फोटो देके उनके कंधों पे मूवमेंट हमें चलाने का इंस्पिरेशन आपने दिया, आपका हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। और साथ में हमने यहाँ इतने सारे महान महिला नेताओं का और महिलाओं का समर्थन करने वाला नेताओं का हमने यहाँ पे मूर्ति लगाए हैं। माता सावित्री बाई फूले का आज महापरिनिर्वाण का दिवस भी है। मुझे लगता है बहुत संजोग से हमने ये कार्यक्रम यहाँ पे किया है। पहले तो मार्च एट्थ का था प्रोग्राम, लेकिन मार्च टेंथ को हो गया। लगता है सावित्री बाई माता का पूरा पूरा आशीर्वाद हमारे साथ है, इसीलिए संजोग से आज के दिन ये कार्यक्रम हो पाया है। और कन्नगी माता की मूर्ति यहाँ पे है, जो तमिलनाडु में बहुत अच्छा मुहिम वो चला चुकी है। झांसी रानी की मूर्ति यहाँ पे है, रानी रुद्रमा देवी की मूर्ति यहाँ पे है, चाकली ऐलम्मा का मूर्ति यहाँ पे है, मदर तेरेसा का मूर्ति यहाँ पे है, कस्तूरबा गांधी की मूर्ति यहाँ पे है, महात्मा गांधी जी की मूर्ति यहाँ पे है और डॉक्टर बाल गंग, बाल गंगाधर तिलक जी की मूर्ति यहाँ पे है, डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर का भी मूर्ति यहाँ पे है। इन सारे महान मूर्ति देख के जरूर यहाँ के महिलाओं को स्फूर्ति बहुत मिलेगी और आगे मुहिम चलाने का हमें शक्ति मिलेगी, ऐसा हम मान के चलते हैं।
आज का मुद्दा, आज का इश्यू यही है। सारे पार्टी तो बोलते हैं, कोई कदम आगे बढ़ा के करते नहीं है। तो यहाँ इस मंच से हम सारे राजनीतिक दलों से रिक्वेस्ट यही करेंगे, इस सरकार को पूरी पूरी बहुमत है, ये पूरे बहुमत वाले सरकार चाहेगी तो दो घंटों में ये बिल पास कर सकती है। सिर्फ मंशा होनी चाहिए, बस बिल पारित हो जाएगा। तो सारे दलों से मैं ये रिक्वेस्ट करती हूँ, आने वाले सत्र तेरह तारीख से शुरू हो रहा है, इस सत्र में सारे दल ये रिक्वेस्ट करें, डिमांड करें भारतीय जनता पार्टी सरकार से, भारत सरकार से कि आप बिल को लेके आए, आपके समर्थन में हम रहेंगे। अगर सारे दल एक होके पूछेंगे तो फिर गलती तो भारत सरकार की होगी, लेकिन पूछने के लिए जितने भी आज यहाँ पे आए हैं उनका धन्यवाद हम महिलाओं की तरफ से करते हैं और आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि ये सत्र में आप प्रेशर करें। और आपके साथ साथ आपको हिम्मत देने के लिए, आपको हौसला देने के लिए हम महिलाएं सिर्फ आज दिल्ली से शुरुआत हमने किया है, लेकिन हिंदुस्तान के हर शहर में भी हम आंदोलन करेंगे, ये आंदोलन जारी रखेंगे। और ये सत्र से लेके दिसंबर में जो विंटर सेशन है तब तक भी हम आंदोलन चलाते, दिसंबर में जो विंटर सेशन है तब तक भी हम आंदोलन चलाते रहेंगे, क्योंकि इस सरकार के लास्ट दो सत्र है ये, ये लास्ट दो सेशन के बाद उनके पास चांस नहीं होगा ये बिल लाने के लिए। तो ये दो सत्र में बिल लाने के लिए हम उनसे डिमांड करते हैं। और आज देखिए, हिंदुस्तान एक ऐसा देश है जहां पे हमने 1992 में पंचायत में, लोकल बॉडीज में 33% हमने वुमेन रिजर्वेशन दिया है। 1992 में हमने 33% वुमेन रिजर्वेशन दिया, तो आज तकरीबन 21 राज्यों में, 21 स्टेट्स में मोर देन 50% महिलाएं आज लोकल बॉडीज में आ चुकी है। एक ही एक या दो राज्य ऐसे हैं, उनमें से अनफॉर्चुनेटली उत्तर प्रदेश भी एक राज्य ऐसा है जहां पे सिर्फ अभी भी 33% रिजर्वेशन ही है, और साथ एक नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से वहां पे कम रिजर्वेशन है। लेकिन मेरे बोलने का मतलब यह है कि 92 में लोकल बॉडीज में जब हमने 33% आरक्षण महिलाओं को दिया है, आज पचास पचास परसेंट से ज्यादा वो लोकल बॉडी में आ चुकी है। अगर आज हम 2023 में 33% महिलाओं को आरक्षण देंगे, डेफिनेटली एक 10-20 साल में मोर देन 50% संसद में और असेंबली में महिला नेता आ सकते हैं। उससे देश को आगे बढ़ने का, बढ़ाने का भी अच्छा मौका हमें मिल सकता है। और नरेंद्र मोदी जी से, राष्ट्रपति हमारे महिला है, मैं खासकर हमारी राष्ट्रपति जी से विज्ञप्ति करती हूँ, प्रार्थना करती हूँ कि राष्ट्रपति जी आप इंटरेस्ट लीजिए, ये महिलाओं का मुद्दा है, महिलाओं के पक्ष में आप खड़े हो जाइए। इस मंच से मैं आपको रिक्वेस्ट करती हूँ, हमने इस मंच में जितने भी लोग आए हैं उनसे हमने सिग्नेचर लिए हैं और एक हम लेटर प्राइम मिनिस्टर साहब को, एक लेटर हम राष्ट्रपति जी को भी इस मंच से पेश करने जाएंगे। हम, हम हाँ, एवरीबडी हैज साइन. सो हम उनको भी ये लेटर देंगे। आगे चल के जब दिसंबर 13 से सत्र शुरू होगा, हम प्रेशर भी उन पे लगाए रखेंगे। तो ये तो शुरुआत है, जैसे बोलते हैं एक छोटा चिंगारी है, आज शुरू हो गया है, ये बढ़ेगा, जरूर बढ़ेगा। ये तब तक खत्म नहीं होगा जब तक महिला आरक्षण हिंदुस्तान में हम पाकर रहेंगे। और मैं ये कहना चाहती हूँ कि तेलंगाना के पावन धरती पे जब भी कोई आंदोलन शुरू हुआ है वो मुहिम मंजिल तक पहुंचा है, तो ये मुहिम भी जरूर मंजिल तक पहुंचेगा, ऐसा मैं मानती हूँ। और यहाँ आज दिल्ली में सारे प्रदेशों से इतने बड़ी तादाद में हमें मदद मिली है। खासकर हमारी एमसी सुमन हुडा का मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ। सुबह 10 बजे से लेकर 4 बजे तक आपने बहुत अच्छे से ये पूरा प्रोग्राम चलाया है, सबका सपोर्ट जुटाया है, किसी का दिल ना दुखाते हुए आपने सारा कार्यक्रम चलाया है। तो आज ये पॉसिबिलिटी है कि इतना बड़ा बहुमत वाले सरकार में किसी का दिल, दिल नहीं दुखने वाला है, महिला आरक्षण बिल भी इमीडिएटली पास हो सकता है। तो ये पास करने का डिमांड मैं एक और बार करते हुए आप सबका धन्यवाद देती हूँ। Thank you so much. जय तेलंगाना, जय भारत।